मैं मिसफिट अपने आप को मानता था। जब खाना नहीं होता है ना, सारे आपके फैंटेसीज और वो सब टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं। एक कास्टिंग डायरेक्टर ने भी पीछे बोला मुझे कि सर आप ना थोड़ा सा बहुत डिफिकल्ट हो, आप थोड़ा प्राइस कम कर दो ना इस प्रोजेक्ट में। तो मैंने कहा ये वो उन तमाम दिनों का है जब मैं दिन में बीस चाय पंद्रह चाय भूखे पेट रात रात दिन भर गालियाँ सुन के मुफलिसी में गुजारे, पैदल चल के टाउन से अंधेरी आता था। ये उन दिनों का चार्ज है। कहीं पर एक हल्का सा खलबली थी कि अब पाँच साल बाद क्या होगा। उसके बीच में ये एक स्क्रिप्ट आया, झटका लगा बहुत जोर से और मेरी जिंदगी पलट गई।
Welcome to Take a Pause me Varun Duggirala. ये एक एपिसोड है जिसके बारे में मैं काफ़ी टाइम से सोच रहा था कि मैं स्टार्ट कैसे करूँ, बिकॉज़ मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। मैं मैंने जब भी आपको स्क्रीन पे देखा है या युवा के वीडियो में देखा है, और आप युवा के बहुत सारे वीडियोस में आ चुके हैं, और निखिल हमारा कॉमन फ्रेंड है, तो मुझे हमेशा लगता है कि आपके एक्टिंग में एक टेक्सचर आता है जिसको मैं डिफाइन नहीं कर सकता, पर उसमें एक रिलेटेबिलिटी आती है।
यस।
आप नेचुरली हर रोल को देखते हैं कि रेफरेंसेस होते हैं हमेशा?
डिपेंड करता है, बहुत सारी चीज़ें होती है कि कई बार आपको आ, कोई एक रेफरेंस मिलेगा कि फॉर एग्जांपल दाऊद फंड से किया मैंने ब्लैक फ्राइडे में, छोटा पार्ट था लेकिन इंटरेस्टिंग पार्ट था।
हम्म हम्म हम्म
तो अब मैं, मेरी ज़िंदगी में कोई दाऊद फंड से नहीं है जिसको मैं मिला हूँ, जिसके साथ मैंने चाय पिया हो, टपरी पे बोला और बता दाऊद क्या चल रहा है।
हाँ।
तो मेरे पास ऑब्जर्वेशन उस तरह से नहीं, तो मेरे मेरा जो उसमें ऑब्जर्वेशन बनेगा वो आ, जो लार्जर कैनवस है, आ, फिल्में, जो आपका कमर्शियल सिनेमा, आर्ट सिनेमा, क्या पता उसके अंदर एक कहीं बैक ऑफ द माइंड में अर्ध सत्य का शेटी रहा होगा, है ना, कि ऐसा हो सकता है क्या जो आदमी ऐसा क्लमजी होगा, ऐसा करेगा, या सेवेंटीज़ का कोई कमर्शियल सिनेमा होगा, या हो सकता है कि मंटो की कहानी एक मैंने पढ़ी थी बहुत पहले, ममद भाई, जिसके अंदर राइटर बताता है कि वो मोहल्ले का ऐसा दुबला पतला गुंडा जिसको देखिए कोई बोलेगा नहीं गुंडा है, तो आप फिर वहाँ से रेफरेंस लेते हैं कि मैं इसको ऐसा बनाता हूँ, क्योंकि उसका उसके बारे में, उस कैरेक्टर के बारे में ऐसा कुछ छपा नहीं है किताब में भी, शायद ऐसा कुछ नहीं कि वो इतना
हम्म हाँ। हम्म हाँ हम्म हम्म
फंबल करता होगा, इतना उसके अंदर चीज़ें होगी, या वो फ़ोन पे बोलेगा कि नहीं मुझे मिलवाओ, डॉन से मिलवाओ तब मैं मानूंगा, लैंडिंग करवाऊंगा।
हम्म।
और या तलवार फिल्म का धनी राम है, तो उसके जैसे एक आदमी देखा था मैंने कि ऐसा ऐसा कैरेक्टर जो कि बिना चाहे, जो उसकी डिज़ायर नहीं है, वो चाह नहीं रहा है और उससे गलती हो जाती है, वो किसी भी चीज़ को गड़बड़ कर देता है।
हम्म। हम्म।
या badhaai ho का जो कौशिक था, मैं रेलवे में है, मेरे फादर थे रेलवे में, तो मैंने वैसे एक आदमी को देखा था जो गार्ड है रेलवे में और हमेशा घड़ी को ऐसा उल्टा पहनता है क्योंकि उसको हमेशा टाइम का, तो वो वो एक था कि उसका जो हड़बड़ी है, भागना है, चलना है।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
तो आप आ, हर रोल के लिए अलग अलग रेफरेंस, कई बार होता है राइटर आपको दे देता है बहुत सारा कुछ लिखा हुआ, इतना इंटरेस्टिंग होता है कि आपको उसमें से आ, उसको खाली मेहनत करनी है उस स्क्रिप्ट को पढ़ने के लिए, उससे चीज़ें हो जाएंगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
कि जैसे आ, अभी मैंने एक एक, एक फिल्म कंप्लीट की, आने वाली है इनफैक्ट, satyaprem ki katha, तो उसमें जो मेरा पार्ट है एक normal middle class Gujarati family में, तो उसके जो लाइंस हैं वो इतने विटी हैं।
हम्म। हाँ, हाँ।
उस उस पूरे फैमिली के जो चार लोग हैं उनके बीच में कार्तिक, शिखा तलसानिया और सुप्रिया जी, तो वो उसके अंदर वो लाइन आपको मोटिवेट कर रही है, लाइंस आपको बता रही हैं कि आपका कैरेक्टर किधर जाएगा, क्या होना।
हाँ। हम्म। हाँ।
तो उसमें बहुत ज़्यादा वैसे वैसा प्रेशर नहीं है कि इस रोल में मुझे कैसे काम करना है।
हम्म। आपको अम, बचपन से ये था कि इस फील्ड में आना है, एक्टर बनना है, डायरेक्टर बनना है, कि एक किस कोई तो एक पॉइंट होता है ना कि लगता है कि नहीं इस डायरेक्शन में जाना है।
हम्म हम्म देखो, सिनेमा हम हमारी सबकी ज़िंदगी का इम्पोर्टेंट हिस्सा है।
करेक्ट।
सिनेमा क्योंकि आज से तीस चालीस साल पहले तो सिनेमा ही था, अब तो हमारे आज की जो जनरेशन है बहुत लकी है कि उनके पास मतलब हज़ारों जगह हैं, टेलीविज़न है, यूट्यूब है, यूट्यूब पे लाखों चैनल्स हैं, आपके आप मोबाइल पर देख सकते हैं, बहुत कुछ है।
हम्म। बहुत सारे हम्म।
तो वो उस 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 ज़माने में आ, आ, अब आप या तो सिनेमा हॉल जाएंगे या दूरदर्शन बाद में आया, उसके अंदर आपने कुछ देख तो, लेकिन आपको ये हमेशा आ, मुझे लगता है कि बचपन से अपील तो करता थी ये दुनिया कि जब वो जो फिल्में आप देखते, चार्ली चैपलिन जैसे मैंने बहुत बचपन से देखना शुरू किया था, उसकी जो संडे को आता था, या और या एक एक टाइम था जब मोहल्ले के लोग मिल के वीसीआर किराए पर लाते थे और पूरी रात तीन फिल्में आई हैं तो मजबूरी ऐसा लेट गए, घायल हो गए हैं अफगान वॉर में जैसे ब्रिटिशर्स घायल हुए थे, और लेकिन सुबह छः छः बजे तक देख रहे हैं जितेंद्र की फिल्में, धर्मेंद्र की फिल्में, है ना।
करेक्ट। हम्म। हम्म। हाँ। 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 क्यों रेंट किया है? हाँ। हम्म।
तो वो कहीं ना कहीं आपकी आपकी ज़िंदगी का हिस्सा थे। तो आप सोचते तो नहीं हैं कि आप जब आप सात आठ साल या दस साल के होते हैं कि मुझे एक्टर बनना है और मैं ऐसा करने वाला हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं आपको वो इन्फ्लुएंस ज़रूर करते हैं। जैसे मिस्टर नटवरलाल देखने के बाद बच्चन साहब मेरे दोस्त बन गए थे कि ये आदमी बड़ा अच्छा है, बच्चों से कैसे प्यार से बात करता है।
हाँ।
मुझे ऐसा, मुझे हल्का वेग सा याद है कि ये उससे, उसके बाद मेरी बच्चन साहब से बहुत दोस्ती हो गई कि मुझे उनकी फिल्में देखना, और मैं शायद अपने ज़ाती ज़िंदगी में वैसा करता था कि मन में अपने आप को बच्चन समझता था, शायद उस टीनेज वाले दस बारह पंद्रह साल के उसके अंदर।
हाँ। हम्म। करेक्ट। हाँ।
तो जब आप मन में सोचते हैं तो कहीं ना कहीं वो एक कीड़ा तो रहता है वो, लेकिन ऐसा कुछ प्लान करके नहीं हुआ था।
हाँ। हाँ।
बहुत ड्रिफ्टिंग वाला मामला था, उबड़ खाबड़ ज़िंदगी था, बहुत सारी अलग अलग दुख भरी कहानियाँ हैं, है ना, तो उसको लोगों को सुना के बोर नहीं करेंगे हम लोग।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो लेकिन ऐसा था कि प्रिविलेज्ड बचपन नहीं था कि सब कुछ अवेलेबल है, वैसा वाला नहीं था।
हम्म।
तो उसके अंदर फादर मेरे राजस्थान से दिल्ली आए थे और छोटी मोटी जॉब से शुरू किया था, रेलवे में नौकरी करते थे और चल रहा था बड़ा, जिसको बोलते हैं ना सब ठीक चल रहा है, तो वो चल रहा वाला था हमारा बचपन।
हम्म। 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 हाँ।
और उसके बीच में उनको लगता था मैं डॉक्टर बन जाऊंगा, इंजीनियर बनूंगा, क्योंकि वो सेवेंटीज़, लेट सेवेंटीज़ में वही होता था कि डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है।
हम्म।
और लेकिन उस तक पहुंचना कैसा, उसका जो ग्राफ किसी के पास नहीं था।
करेक्ट।
तो बेसिक बेसिक आप सरकारी स्कूल में पढ़ते हुए कैसे डॉक्टर बनोगे, क्या होगा।
हम्म।
और बहुत सारी नौकरियां की मैंने। एक समय ऐसा आ गया था कि जब फाइनेंशियल सिचुएशन थोड़ा गड़बड़ था, तो ये हुआ कि मुझे आ, काम तो करना पड़ेगा, घर में राशन आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब आप अभी हम लोग यहाँ बैठकर एसी स्टूडियो में ये सब ज्ञान की बातें कर रहे हैं, लेकिन जब खाना नहीं होता है ना, रोटी, उसके बाद सारे आपके फैंटेसीज और वो सब टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं। तो वो एक कुछ साल का दौर था जहाँ मैंने अलग अलग नौकरियाँ की, टेलरिंग शॉप में काम किया, अखबार में काम किया, और उस दौरान कहीं पे मुझे थिएटर देखने का मौका मिला।
हम्म।
वो टर्निंग पॉइंट था। उन्नीस साल का होऊंगा, अठारह उन्नीस साल का, थिएटर देखा कि यार एक दो लोग मिलके, और नाटक भी मुझे याद है, संध्या छाया एक नाटक है, दो बुजुर्ग लोग अपने लाइफ को याद कर रहे हैं।
हम्म।
मुझे लगा यार ये कहाँ दिख के बोल रहे हैं इतना सारा लाइन।
हाँ।
मैं पीछे मुड़ मुड़ के देखता था ऑडिटोरियम में कि ये कहाँ पे इनको दो डेढ़ दो घंटे तक कैसे बोल रहे हैं ये लोग। तो वो जो था वो टर्निंग पॉइंट था, कह सकते हैं कि वो नाटक देखना शुरू किया मैंने, और फिर मुझे लगा कि यार ये जो है ना, ये मैं शायद इसको मैं ठीक, क्योंकि बहुत सारे प्रेशर भी थे कि आप नौकरियां कर रहे हैं, कुछ कुछ काम कर रहे हैं, अखबार में लिख रहे हैं, लेकिन आपका क्योंकि मतलब बदकिस्मती कहिए या जो भी, तो आपको मेंटोर्स नहीं है, कोई आसपास आपके पास होता है वो नहीं।
हम्म। करेक्ट। हम्म।
बहुत ही एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली का आ, में रहते हुए आपकी ज़िंदगी जो आ, को धक्का दिया जाता है, आप धक्के में चल रहे होते हैं, इधर चला इधर घुस गया, और वो एक था कि मुझे लगा कि यार ये पता नहीं कहाँ से कॉल आया होगा, कहाँ से आवाज़ आई।
हम्म।
और फिर मैंने एक थिएटर ग्रुप ज्वाइन किया और साथ में मैं अखबार में लिख भी रहा था, और फिर वहाँ से चीज़ें बदली। तो वो था कि हाँ ये, और फिर माँ बाप ने भी देखा कि हाँ ये शायद इस, उन्होंने भी उम्मीद छोड़ दी कि ये सरकारी सरकारी नौकरी नहीं कर पाएगा।
हम्म। हाँ।
सरकारी नौकरी से बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, घर मिलता है, दवाइयों की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है, रेलवे में है तो आपको रेलवे का तीन साल में तीन बार पास मिलेगा आपको।
करेक्ट।
तो वो जो उनको लगता था कि ये ये हो गया तो इसकी लाइफ बन जाएगी, जब थिएटर में हुआ तो उनको लगा इसकी लाइफ बर्बाद है अभी, अब हमने हमारा जहाँ तक था हमने कर लिया, अब इसका भगवान इसके साथ है।
हम्म। हाँ। हाँ।
लेकिन कुछ सालों में फिर वो उनको भी लगा कि मैंने गलत डिसीजन नहीं लिया मैंने।
बहुत बार लोग बोलते हैं ना कि सब स्टार्ट करते हैं कि ये एक रोल था जहाँ पर ऑलमोस्ट लाइक ओवरनाइट सेंसेशन बन गए कि सबने देखा, पर उसके जो पहले वाले कुछ चार पाँच साल होते हैं ना, जिससे मैंने बात किया, मुझे लगता है वो पीरियड सबसे इम्पोर्टेंट रहता है, Because वो पीरियड है जब आप, आप अपना ऑलमोस्ट लाइक फ्लो पकड़ रहे हैं।
हम्म।
आपके अगर मैं रोल्स देखूं badhaai ho के पहले वाले,
हम्म।
और मैं एक्चुअली जब मैं फिल्मोग्राफी देख रहा था मैं वापस गया उस पॉइंट कि आपका वो एक फ्लो था, एक पॉइंट के बाद दिख रहा है कि अच्छा ये ग्राफ है और वो मतलब आउटसाइड व्यू से लग रहा है।
हम्म। हम्म।
उस पीरियड में कोई थे जिन, जिनका एडवाइस वैल्यूबल था या जिन्होंने इंस्पायर किया था आपको?
पहला, हाँ, मुझे ये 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 कह सकते हैं कि जिस बैकग्राउंड से मैं हूँ वहाँ पे शायद मुश्किल होता आ, पता नहीं मैं क्या कर रहा होता लेकिन मुझे मैं आ, हर मोड़ पे ना मुझे कुछ इंटरेस्टिंग लोग मिले।
हम्म।
जैसे आ, आपकी आपकी लाइफ में आ, कोई कोई कुछ कोई कोच होना चाहिए मुझे लगता है। कोई कोच होना चाहिए या कोई मेंटोर जिसको बोले जो आपके लिए लाइट हाउस का काम करे। आपको बताए कि आपकी जो नाव है वो टकराने वाली है पत्थर से डूब जाएगा तो।
हम्म।
वो हर हर इंस तो मुझे अलग अलग मोड़ पे अलग अलग सफ़र में कुछ लोग मिलते रहे जिन्होंने मुझे रास्ता दिखाया जाने अनजाने में।
हाँ।
ऐसा नहीं कि प्लान करके जैसे अब हम हम लोग जाते हैं श्री श्री रविशंकर के पास है ना आर्ट ऑफ लिविंग और वो उनकी चीज़ें उनकी ज़िंदगियाँ बदलती हैं उससे है ना।
हम्म। हम्म। करेक्ट। हाँ।
अब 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 रवि श्री श्री रविशंकर के पास हज़ारों लोग जाते होंगे। उन हज़ारों लोगों में शायद सैकड़ों या कुछ सौ लोगों की ज़िंदगियाँ बदलती होंगी।
हम्म।
तो मैं कह सकता हूँ कि मेरी ज़िंदगी में ऐसे बहुत सारे श्री श्री रविशंकर आए। तो सबसे पहले जो थे मेरे एक sociology की टीचर थे
हम्म।
11th स्टैंडर्ड में शायद। तो उससे पहले सरकारी स्कूल की जो पढ़ाई और उसके बीच में जो रेगुलर एक डर्रे पे रहती है ना चीज़ें, उन्होंने रटने वाली जो चीज़ें थी उनसे हटाया।
हम्म हम्म। करेक्ट। हम्म।
रटने की बजाय वो लाइफ लेसन्स बताते थे कि कि ग्यार ग्यार ग्यारहवीं के बच्चों को कोई टीचर आदमी और औरत के बीच में जो जो झगड़े होते हैं sociology के कॉन्टेक्स्ट में, वो बताते थे।
हम्म। करेक्ट।
और वो जो किताब में लिखा हुआ था वो छोड़ देते थे और वो अलग से बात करते थे हर स्टूडेंट से।
हम्म।
तो मुझे एक तो उनका बड़ा इम्प्रेशन पड़ा।
और ये एक्चुअली बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है बिकॉज़ ये रटने वाला जो सिस्टम है ना कि सबको एक फैक्ट्री में डाल दो, सबको वही फीड करो और सेम चीज़ के अलग अलग, मतलब अलग भी नहीं होगा, मतलब विजुअली अलग हो सकते हैं बट एक्चुअली जो दिमाग में वो सेम चीज़ आएगा।
हम्म हम्म हाँ, वही चीज़ करनी है। हाँ हाँ हम्म हम्म हाँ। तो सेठी सर जो थे उन्होंने मुझे मेरी लाइफ को बहुत इम्पैक्ट किया। उन्होंने आ, शायद देखा कि यार ये ये एक थोड़ा सा बिखरा हुआ आदमी है, इसको थोड़ा एडहेसिव की ज़रूरत है।
हम्म।
वो बातें करते थे, पूछते थे क्या करोगे, क्या होने वाला है। हिस्ट्री में मेरी अच्छी मुझे इंटरेस्ट था या sociology में, तो उससे एक उन्होंने मेरे लिए एक रास्ता मुझे एक ना पुश किया कि इधर मत जा, इधर चला जा, ऐसे चला जा।
हाँ हाँ हाँ।
स्टेज शोज कुछ हुए स्कूल में तो उसमें इन्वॉल्व करवा दिया उन्होंने, क्या अच्छा नहीं गजराज यू डू इट. और वो बड़े आ, वो पहले टीचर थे जिन्होंने हमें मुझे स्टूडेंट की तरह नहीं ट्रीट किया। एक टीचर और स्टूडेंट का जो एक, एक फ्रेमवर्क होता है, good morning sir, yes sir, impress करना है आपको टीचर को, वो वो उसके आ, क्या बोलते हैं उसको, आ,
वो फ्रेमवर्क में नहीं
वो फ्रेमवर्क में नहीं थे और वो कैजुअल थे बहुत। और आप शायद मुझे मेरे पूरे लाइफ में तब तक में पहली बार कोई इंसान मिला जिस जो मेरे में इंटरेस्टेड था।
हम्म।
ऐसे शायद आठ दस स्टूडेंट्स थे जिन जिन जिनके लाइफ में उन्होंने ख़ास तौर पे इंटरेस्ट लिया, बिखरे हुए थे कुछ। एक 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 स्टूडेंट तो था जो लोकल गुंडा टाइप का था कि आसपास के स्कूलों से झगड़ा करके आ जाना, टीचर्स के साथ बदतमीज़ी करना।
हाँ। हाँ।
और वो आ, मुझे याद है कि नाइन्थ तक तो वो लड़ता वड़ता रहा, सब कुछ करता रहा। वो सिंगर भी था, बहुत अच्छा सिंगर भी था वो, मतलब गाता था, गुरदास मान के गाने गाता था वो बहुत सुर में।
हाँ। ओके। हम्म।
और दसवीं में जब आया शायद सेठी सर, हाँ दसवीं मिले थे सेठी सर, इलेवेंथ, हाँ दसवीं में मिले, और वो उसने भी उनके साथ वैसे ही किया उस लड़के ने।
हम्म।
लेकिन पहली बार एक टीचर मिला जिसने उस एक हफ्ते तक तो बर्दाश्त किया, फिर उसके बाद उससे डरते थे लोग, टीचर्स डरते थे।
हाँ। हम्म। कि मारेगा कुछ लड़े।
वो लड़का नहीं, वो लड़का जो था बदमाश था, और वो होता ना बदमाशों के ग्रुप बन जाते हैं, और सारे स्टूडेंट्स भी डरते थे, टीचर्स भी डरते थे, यार इसको कर ले जो क्लास में आना है नहीं आना है।
हम्म हम्म। हाँ। कि इसको साइड में कर लो।
वो सेठी सर गए उसके पास और उसने उन्होंने उसको उठाया, मेरे ख्याल से गिरेबान से पकड़ा और उसको बोला कि तू होगा बदमाश कहीं का भी, मैं यहाँ का बदमाश हूँ। और मेरे लिए तो मतलब मैं मैं भी डरता था कि यार ये हो ना कभी भी धक्का मार देना, घुसन मार देना, आपको रिफ्रेशमेंट मिला वो छीन लेगा।
हम्म, हाँ करेक्ट। हाँ।
ऐसे ऐसे बच्चों का ग्रुप था वो, एक तीन चार बच्चों का, पांच बच्चों का।
हाँ।
और उस उस सेठी सर ने उस दिन उस लड़के की ज़िंदगी बदल दी। उस लड़के को पहली बार लगा कि यार मुझे कोई है <laughs> मतलब जो मुझे, तो वो धीरे धीरे उसकी काउंसलिंग की, वो चेंज हुआ लड़का।
हाँ।
वो कुछ महीनों में वो चेंज हो गया लड़का, उसकी बदमाशी रुक गई। उसको जो वो जो एक बुलडोज करता हुआ जा रहा था, तो मैं मेरे कहने का मतलब है कि अच्छा अगर मेंटोर है तो वो सिर्फ वो नहीं कि वो जो मेंटोरेबल मटेरियल है उसको ही मेंटोर करेगा।
वो फ्लो उसका फ्लो रुक गया। हम्म।
मेंटोर का मतलब ये है कि जो बिखरे हुए लोग हैं, मन से बिखरे हुए हैं, जिनका बचपन बिखरा हुआ है, टूटा हुआ है, जो क्या बोलते हैं डिफेक्ट डिफेक्टेड मॉल माल जो होता है ना, उसको ठीक कर पाए जो।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ हाँ।
तो सेठी सर वैसे थे जि, जिनकी वजह से इम्पैक्ट हुआ। फिर उसके बाद थिएटर में मुझे एन के शर्मा मिले एक्ट वन थिएटर ग्रुप में, जिन्होंने पढ़ना पढ़ने की आदत डलवाई, लिटरेचर पढ़ने की, मंटो पढ़ने की।
हम्म। हम्म।
अंग्रेज़ी किताबों को लेकर बड़ा कॉम्प्लेक्स था, कि ये ये मेरे मेरी क्योंकि मेरी ज़बान नहीं है, मैं अंग्रेज़ी में सोचता नहीं हूँ।
Yeah. Hmm.
आज फिर भी थोड़ा बहुत कुछ सेंटेंसेस बोल लेता हूँ मैं, कम्युनिकेशन हो जाता है एडवर्टाइजिंग में इतने साल रहने के बाद। तो उस समय तो बहुत, और हमारे हिंदुस्तान में ख़ास तौर पे ये प्रॉब्लम है, जापान में नहीं है, जर्मनी में नहीं है, फ्रांस में नहीं है।
Yeah. Hmm. Correct.
फ्रांस गया था मैं तो वहाँ पे तो लोग फ्रेंच में बात करते हैं, अपनी ज़बान को लेके बड़ा प्यार है उनको, और अंग्रेज़ी नहीं आने का उनको तकलीफ।
Correct.
हमें तो बचपन से सिखाया गया था कि ना अंग्रेज़ी नहीं आती तो आप बर्बाद हो आप, है ना।
Yeah. Wow. इंग्लिश मीडियम स्कूल वो।
हाँ नहीं, बड़ा कॉम्प्लेक्स में, मतलब गांव ले जाते थे पिताजी और बोलते थे चलो ट्विंकल ट्विंकल सुनाओ।
<laughs>
<laughs> तो वो उस उस आ, में एन के शर्मा ने आ, आ, अंग्रेज़ी किताबें पढ़ना सिखाया, जो लिटरेचर था ओ हेनरी से लेके तमाम लोग या उनकी एडाप्टेशन, ट्रांसलेशन, तो वो, और ऐसा नहीं कि बैठ के बताया गजराज मैं तेरा मेंटोर हूँ, आज से तेरी ज़िंदगी बदलता हूँ, ऐसा नहीं, कुछ महीनों के बाद हुआ।
हम्म। हम्म।
और एन के ने मुझे ही नहीं, मेरे हमारे साथ के जितने भी थिएटर में लोग थे, मनोज वाजपेयी या आशीष विद्यार्थी या सुजीत सरकार या शेफाली भूषण, जूही डोगरा, निखिल, ऐसे दर्जनों लोग हैं जिनको उस, वो एक लाइट हाउस था जिसने इन सब लोगों को इम्पैक्ट किया। और कुछ लोग थे जो कि चले गए, जिनको वो समझ में नहीं आया। एक थिएटर करते बड़ी बड़ी, मैं शायद किसी से शेयर नहीं की अब तक, वाइफ को भी नहीं बताया शायद। हिंदुस्तान में एक बड़ी प्रॉब्लम ये है कि सेग्रीगेशन है ना, जो भेड़ भेड़ों की तरह कि लड़के ये रहेंगे, लड़कियां ये हैं, लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास के अंदर, तो उसका बड़ा असर पड़ता है कि आप ऑपोजिट सेक्स को जानते ही नहीं हो, तो आपको पता ही नहीं होता।
हम्म। हम्म। Correct. करेक्ट।
आपकी बदतमीजियों की शुरुआत ही वहाँ से होती है कि आपको पता नहीं है उनके बारे में, और आप बचपन से सीखते हो कि रो रहा लड़कियों की तरह,
हम्म। हम्म।
और आप बचपन से आसपास यही सुनते आ रहे होते हो कि आ, लड़का हो जाता तो ठीक होता, लड़कों का काम है, लड़के करेंगे।
हम्म।
आ, मेरे एक रिश्तेदार हैं जो अभी तक मैंने पिछले कुछ साल पहले नोटिस किया कि उनका बच्चा खाना खा रहा था, बेटा और बेटी, और आ, बेटा अपनी झूठी प्लेट लेके जा रहा था, उसको रोक दिया कि बहन लेके जाएगी तेरी, ये उसका काम।
हम्म।
ये अभी दस साल, पाँच पाँच साल दस साल पहले की बात है। तो वो वो हमारा जो आ, आ, एक बहुत बड़ी जो प्रॉब्लम है आ, हिंदुस्तान में ख़ास तौर पे कि आ, जो नौजवान जो उलझते हैं इधर उधर, एमलेस जो बोलते हैं ना, उड़ते तीर ऐसे ऐसे जा रहे होते हैं, उसके पीछे एक रीज़न ये भी होता है कि लोगों
हम्म। हाँ। हाँ। करेक्ट।
जो एक एक सोलह सत्रह साल अठारह साल में एक बहुत ही नेचुरल सी चीज़ होती है, इश्क होना। इश्क नहीं होता है, डिज़ायर्स होती हैं, फैंटेसीज होती हैं। वो हमारी हमारी सोसाइटी वो स्पेस, हाँ नेक्स्ट स्टेप नहीं मालूम, और हमारी सोसाइटी वो स्पेस देती नहीं है।
पर नेक्स्ट स्टेप नहीं मालूम है। पर नेक्स्ट स्टेप
अब तो फिर भी बहुत चीज़ें बदल गई हैं। आज आज की तारीख में मैं मॉल जाता हूँ या सिनेमा हॉल जाता हूँ तो वहाँ पे दिखते हैं लड़के लड़कियाँ, नौजवान लड़के लड़कियाँ अब सिनेमा देख रहे हैं, डेट पे हैं, मिल रहे हैं, और उस उसके कोई ब्रैकेट्स नहीं है, डरे हुए नहीं है वो लोग।
करेक्ट।
तीस साल पहले तो बड़ा मुश्किल होता था, बहुत ज़्यादा मुश्किल था एक लोअर मिडिल क्लास के अंदर। तो तो आ, वो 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 जो मुझे ऐसा, मेरा एक ज़ाती मेरा मानना है कि वो जो एक चीज़ है ना कि एक आपका अब ऑपोजिट सेक्स से आपकी दूरी बनी हुई है, आप जानते नहीं हैं उनको, और लाखों करोड़ों की तादाद में जो है लोग बिना इश्क के शादियों में घुस जाते हैं।
हम्म।
इश्क किया ही नहीं होता है, रोमांस किया ही नहीं होता है, एक दूसरे को जाना ही नहीं होता है आपने। तो मैं भी वैसे ही था। रोमांस मतलब मुझे, मेरा एक तरफा रोमांस था। मेरी सारी जो सिनेमा, जो रोमांस की डेफिनेशंस भी एक तरफा थी।
हम्म।
आ, सिनेमा में जो देखी थी मैंने कि कि वाइफ होगी तो जया भादुड़ी जैसी होनी चाहिए, कितनी अच्छी, रेखा जैसी होनी चाहिए। कौन सी रेखा? मांग भरो वाली नहीं, खूबसूरत वाली जो पूरा घर संभाल लेती है, है ना।
हाँ।
परवीन बॉबी, मतलब वो कालिया पिक्चर में कैसे अंडा बनाती है सब, मतलब जो एडजस्टिंग नेचर की, वो हमें सिखाया ही जाता था कि हस्बैंड की नौकरी छूट गई है, हस्बैंड का कुछ हाथ पैर टूट गया है, बेचारा है, पत्नी की जिम्मेदारी कि वो उसको छोड़ेगी नहीं, सात जन्म का ही है। ये हम ये कूट कूट के भरा हुआ था।
और वो ऑलमोस्ट वो हर एंगल से, मतलब चाहे वो सोसाइटी का हो, अगर पॉपुलर कल्चर जैसे मूवीज का था, सब वही फीड कर रहे थे।
हम्म। सब वही फीड किया होता, आपके आसपास सीखा ये होता। तो मैं उस माहौल में मेरा थिएटर के दौरान, क्योंकि जो स्कूलिंग हुई थी, पढ़ाई हुई थी, वो तो लड़कों के साथ हुई थी, है ना।
हम्म।
और थिएटर में आया और वहाँ पे आ, मिला लड़कियों से पहली बार, बातें बातें होना शुरू हुई, और उसमें मेरे एक तरफा रोमांस बहुत सारे हुए।
हम्म।
और क्योंकि मेरे जो फॉर्मूलाज थे रोमांस के, वो सिनेमा के देखे हुए थे कि ऐसा होना चाहिए, तो मेरे पास कुछ, मैं हमेशा मिस्टेक करता था, गड़बड़ियाँ होती थी।
हम्म। करेक्ट।
कोई शायद दो चार लड़कियों ने मुझे पसंद भी किया हो, वो घबरा जाती थी बाद में कि यार ये आदमी तो बड़ा ओवर पॉजिटिव है, या क्योंकि मैं वो सारी चीज़ें, मतलब ये मेरी तीसरी बार मैं नत्थू सूट में बैठा, अब चौथी बार में मैं उसको मान लिया कि मेरे साथ फेरे हो चुके हैं, अब तुम्हें ऐसे करना है, कहाँ गई थी, क्या हुआ था, चलो मैं घर छोड़ आता हूँ।
मूवीज में देखा है।
वो वो जो चीज़ें हैं ना, तो वो ऐसे में मुझे एक वहीं थिएटर करते हुए एक लड़की से मुझे प्यार हो गया और वो लड़की बहुत अच्छी थी। और दो चार महीने हम लोग साथ में घूमे फिरे और फिर उस लड़की ने एक दिन मुझे बैठ के समझाया कि क्योंकि पैसे हैं नहीं जेब में, आपको पता नहीं है क्या करना है, और खाली वो जो रोमांस का जो एक आ, सिनेमा में आपने देखा हुआ है वो आप उसको फॉलो कर रहे हो, आपको आपको उसको उसके अलावा बाकी चीज़ें मालूम नहीं है, आपको का, आपका इश्क होता क्या है।
हम्म। हम्म।
तो फिर उस लड़की ने मुझे एक दिन बैठ के बताया कि गजराज आप करना क्या चाहते हो, क्या है आपका फ्यूचर। आप पहली बार मुझसे क्वेश्चन पूछा कि आज से पाँच साल बाद आप कहाँ होगे, जो कॉर्पोरेट उसमें पूछते हैं ना, where do you see yourself in five years, मेरे तो पसीने आ गए कान के पीछे।
हम्म। हाँ। Yes 5 years हाँ।
थिएटर कर रहा हूँ, थिएटर को नहीं, घर कैसे चलेगा, क्या चाहते हो आप, क्या करोगे, मतलब अब हम जो मिल रहे हैं उसका क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, शादी करेंगे,
हम्म। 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 हम्म।
है ना, तो फिर वो कैसे करोगे, क्या होगा, मतलब थिएटर करके तो नहीं होगा जो आप कर, रियलिटी चेक दिया।
हाँ। थोड़ा रियलिटी चेक दिया।
और पहली बार अब देखिए ना, क्योंकि आपकी जो श्री श्री रविशंकर हैं, कहाँ कहाँ मिलते हैं आपको, तो वो उस दिन उस एक घंटे डेढ़ घंटे की उसके अंदर उस लड़की ने भी बोला, तो मैंने कहा मैं मैं जर्नलिस्ट रहा हूँ, मैं लिख सकता हूँ अखबारों में। बोले मैंने तो नहीं देखा आपको, आप तो पूरा दिन यहाँ पड़े रहते हो मंडी हाउस में, सुबह से शाम तक, पिक्चर देखनी है आपको, रेस्टोरेंट जाना है, बस ये है, ये आपकी लाइफ का फ़लसफ़ा है।
हम्म। हम्म।
तो मैंने कहा, मैं जोश में आ गया। मैंने अगले एक हफ्ते में बहुत सारे इंटरव्यूज़ कर लिए जो जो दिल्ली में हो सकते थे, और वो पब्लिश करके और अखबार की कतरनें दिखाई उसको।
हम्म। या। हम्म।
तो वो फिर बैठी मेरे साथ, बोले कि ये तो आपने मेरे कहने पे कर दिया, आप अपने लिए क्या कर रहे हो, आपका अपने लिए क्या जिम्मेदारी है, अपने लिए कहाँ देखते हो अपने आप को।
हम्म। हम्म।
तो पहली बार मैंने अपने बारे में सोचा। उस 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 लड़की ने लाइट हाउस के तौर पे आके मुझे रास्ता दिखाया कि मैं यार ये ऐसे तो नहीं रह सकता कि एमेचर थिएटर करते हुए जहाँ पैसे भी नहीं है, दोस्तों से उधार ले लिया, पेरेंट्स से ले लिया, तो ऐसे तो नहीं चलने वाला है।
हाँ। हम्म। हम्म।
झटका लगा बहुत ज़ोर से और मेरी ज़िंदगी पलट गई।
हम्म।
और उसके बाद मैंने सिद्धार्थ बसु, वो कोई शोज़ वगैरह बनाते थे, उनके यहाँ पहुँच गया कि मुझे कुछ भी काम चाहिए।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
वहाँ पे ऑडियंस बैक स्टेज वो सारे काम किए।
हाँ।
फिर टी वी एटीन शुरू हो रहा था, राघव बहल और एसी, तो वहाँ पे हिंदी राइटिंग।
हम्म। हम्म हम्म।
तो वो मैं कह सकता हूँ कि अगर उस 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 लड़की ने मेरे को थप्पड़ नहीं मारे होते ज़ोर ज़ोर से, तो मैं शायद उस नशे में ही रहता और कुछ साल बाद बिखर जाता और बिखर जाता, टूट जाता।
हम्म। हम्म।
तो इस इस तरह के लोग अक्सर आते। एनएसडी में मेरा एडमिशन नहीं हुआ, तो रंजीत कपूर साहब, थिएटर डायरेक्टर, राइटर, तो उन्होंने मुझे हौसला दिया।
हम्म।
वो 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 मेरे कोच बने, बोले कि नहीं ठीक है गजराज, ऐसा होता है, हज़ारों लोग इंटरव्यू देते हैं और उसमें नहीं होना प्रॉब्लम नहीं है, तुम जित तुम शायद ज़्यादा मेहनत करोगे अब, क्योंकि तुम्हारे पास वो वो वीज़ा नहीं है, तुम्हें वो उस बोट में जाने के लिए जगह नहीं मिली है, तो तुम्हारी, और वैसे ही हुआ, मे, मेरी मेहनत ज़्यादा हुई, ज़्यादा कोशिश की मैंने कि मैं आ, या संजय रे चौधरी रेसी टीवी एटीन में, वो मेरे एक मेंटोर थे कि वो पूरा एक तीस चालीस नौजवानों का एक कंपनी थी, प्रोडक्शन हाउस, जो नया नया जब शुरू हो रहा था टेलीविज़न, और वहाँ पे वो सब लोग साउथ दिल्ली के, जैसे यहाँ पे अपना टाउन साइड में बांद्रा के लोग होते हैं, तो जिस जिनको मैं जिनसे मैं मिला नहीं था, जिनसे मैं बहुत कम मेरी पहचान थी, तो मैं अपने मोहल्ले का, रेलवे कॉलोनी का के पर्सपेक्टिव से उनको देखता था कि ये अमीर लोग है ना, तो वो पहली बार उन लोगों से मिला।
हाँ। हम्म। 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 करेक्ट। हाँ। हम्म। हम्म।
वहाँ पे अंग्रेज़ी बोलने वाले लोग सारे के सारे, लेकिन मेरा रेसी ने मुझे एक दिन समझाया कि इतना कॉन्शियस होने का ज़रूरत नहीं है, ये ये आप यहाँ पे हो क्योंकि आपको हिंदी में स्क्रिप्ट लिखनी है, तो आप, मैं अंग्रेज़ी शायद गलत अंग्रेज़ी बोल रहा था, उस पर उन्होंने टोक दिया, बोले कि नहीं ज़रूरत है, जैसा आप बोलते हो वैसा बोलो आप, जो नेचुरली है, और, और हाँ, जो जिसमें आप कॉन्फिडेंट, क्योंकि आपको उस वजह, आपको अगर अंग्रेज़ी के लिए हायर किया होता तो समझ में आता कि आप गलत कर रहे हो, आपने झूठ बोला, आपको तो हिंदी स्क्रिप्ट राइटर के तौर पर बुलाया गया है, उसका काम आपको, ये जो चालीस लोगों में से किसी को नहीं आती है जितनी आपको अच्छी आती है।
हाँ। जो नेचुरली और जो कॉन्फिडेंट है आप। करेक्ट।
तो रेसी मेरे लिए लाइट हाउस बन गए।
ये एक्चुअली बहुत ही मुझे याद है जब मैं बॉम्बे पे लाया था ना, अब हर चैनल का रिक्वायरमेंट था कि इंग्लिश से हिंदी में शिफ्ट करें कि ऑडियंसेस हिंदी चाहते हैं, पर प्रॉब्लम था हर कोई इंग्लिश में लिख रहा था, फिर किसी को दे रहा था कि तुम हिंदी में इसको ट्रांसलेट कर लो, और जिसने खुद हिंदी में लिखा है वो प्रेजेंट नहीं कर रहे थे क्योंकि लग रहा था जो लोग जज कर रहे उनको तो आता नहीं है,
हम्म हम्म यस,
तो वो लोग समझेंगे नहीं, क्योंकि लोग सुनते थे बोलते ये you know this doesn't sound right, doesn't sound right because it's in the, you are thinking in the wrong language.
हाँ, यस,
जैसे कि मैं बचपन में तेलुगु में सोचता था, फिर स्विच होकर मैं इंग्लिश में सोचने लग गया। अभी भी जब मैं हिंदी बोलता हूँ, मैंने हिंदी तो मैंने बॉलीवुड देख के सीखी है, स्कूल में नहीं, जो स्कूल वाला हिंदी तो कभी समझ में नहीं आया था कि हैं क्यों बोलते हैं एंड ऑफ सेंटेंस, कभी नॉर्मली की कोई सेंटेंस। पर आपने जो ये पॉइंट बोला ना, ये बहुत आज भी अगर कोई किसी लैंग्वेज में कॉन्फिडेंट है, को लगता है कि नहीं मुझे इंग्लिश में करना होगा क्योंकि लोग समझेंगे।
भाषा तो माँ होती है ना, जिस क्योंकि माँ आपको आपको जीना सिखाती है, आपको आपको जीवन देती है।
हम्म।
उस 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 माँ से आप कैसे शर्मिंदा हो सकते हो? लेकिन मैं सालों साल तक शर्मिंदा था कि मैं मैं कैसे मैं मिसफिट अपने आप को मानता था। तो अगेन वो, वो जो आपने जैसे बोला कि एडवर्टाइजिंग का टाइम चेंज हो रहा था कि 90s के अंदर जब मैंने एडवर्टाइजिंग ज्वाइन किया तो वो वो टाइम था जब पीयूष पांडे लेकर आ गए थे चल मेरी लूना, और प्रसून पांडे फेविकॉल के एड्स बना रहे थे जो राजस्थान के कैरेक्टर्स होते थे, जिसके अंदर फ्रेंच रिवेरा वाले लोग नहीं थे।
हम्म। हम्म। करेक्ट। हाँ।
मुझे फ्रेंच रिवेरा वाले लोगों से प्रॉब्लम नहीं है, वो भी मुझे बहुत पसंद है।
हम्म। उनको जाना उनको जाना था वहां पर शूट करने के लिए। हाँ।
हाँ, मुझे अगर मुझे मौका मिले तो मैं रोज़ जाऊँगा शूट करने के लिए।
<laughs>
लेकिन जो हमारे जैसे मैंने एक पब्लिक सर्विस फिल्म बनाई थी मैंने होली के ऊपर, जिसके अंदर एक ब्लाइंड स्कूल में होली का त्यौहार खेला जाता है और कैसे कहानी अनफोल्ड होती है, तो वो कांस में उसको ट्रॉफी मिली, ब्रॉन्ज ट्रॉफी मिली।
हम्म। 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 हम्म।
और वो एक जापानीज क्रिएटिव डायरेक्टर हैं अकीरा कागामी, देंसु जापान से, वो हर साल कांस आते थे और अपने कुछ फिल्में सेलेक्ट करके उसको वो दिखाते थे अपनी तरफ से कि ये लोकल कल्चर को कौन-कौन सी फिल्में जो बनी हैं पूरी दुनिया में एड फिल्म्स, किन किन फिल्मों ने उन्हें इंस्पायर किया या मोटिवेट किया या जो दिखने या दिखाने लायक बात है।
हम्म। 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 हम्म।
वो फिल्म हमारे जब एडवर्टाइजिंग के जो अवार्ड शोज थे उसमें उसको तवज्जो नहीं दी गई थी क्योंकि वो देसी और वो सब था।
हम्म। हाँ।
लेकिन उसको एक एक जापानी आदमी, हाँ जापानी आदमी कांस में उसको उसका उसका एक सेमिनार हो रहा है और उसके ऊपर बात हो रही है, तो वो वो लेकिन अभी बदली है चीज़ें।
हम्म। नीड्स टू लुक इंटरनेशनल बोल देते हैं। और इनसिक्योरिटी वो सिर्फ लैंग्वेज का नहीं रहता है, वो अगर अब स्मॉल टाउन से बड़ी सिटी में आ रहा है तो वो एक रहता है जो मेरा मेरा था बचपन में कि मैं एक कोस्टल टाउन से आया था, मैं बैंगलोर आया था, तो मुझे लगा मुझे कूल लगना है, तो मैंने उस टाइम पे मैंने कुछ कुछ होता है देखा था, तो मैंने मस्त फ्लोरेसेंट येलो शर्ट पहना था, जो इन हाइंडसाइट अच्छा आइडिया नहीं था।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
um, कोई रहता है इनसिक्योरिटी कि you want to show कि you belong, और सब बोल रहे हैं इंग्लिश में, सब मैं भी इंग्लिश ट्राई कर लेता हूँ, जो नेचुरल इंस्टिंक्ट है वो नहीं फॉलो करे।
yes. हाँ, तो वो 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 एक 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 चीज़ है कि अब अब शायद वो जैसे आप आप जैसे लोग हैं, शायद दस साल पहले ऐसा सिचुएशन होता तो मैं कॉन्शियस होता कि मैं एक अंग्रेज़ी बोलने वाले के साथ में मैं इंटरव्यू क्या दूंगा मैं, क्योंकि
हम्म।
मिडिल पाथ क्या है?
हम्म।
लेकिन मैं बड़ा लकी हूँ कि मैं इस टाइम में हूँ कि जहाँ पर आप बड़े अकोमोडेटिंग हैं। जो वरुण जो है, हाँ नहीं, तीस साल पहले पॉसिबल नहीं होता शायद ये, क्योंकि एक फार्मा बना हुआ था कि ऐसा ही होगा, ऐसा ऐसा चला, ऐसा कहाँ, क्योंकि जब मैंने पहली बार अपने एड फिल्म प्रोडक्शन हाउस शुरू किया Code Red Films, और 2003 में पहली बार मैं पीपीएम करने गया और मैंने आ, शायद लियो बर्नेट का था मेन पीपीएम, पहला या दूसरा ऐसा कुछ था, और उसमें मैंने हिंदी में नरेशन देना शुरू किया।
ये मेरे लिए भी अच्छा है। हम्म। हाँ। हम्म।
एजेंसी में सर्विसिंग में थे कोई, उन्होंने बोला Gajraj you have to do your presentation in English only.
हम्म। हम्म।
तो एग्नेलो डायस थे वहाँ पर, एगी ने बोला अरे mad, let him do what he is doing.
हाँ।
तो वो जो ना चाय से केतली गरम, वो सर्विसिंग ने बोला कि नहीं नहीं ये नहीं, तुम तो मतलब डूब जाएगा, हमारा एजेंसी का नाम खराब हो जाएगा, ऐसा इंप्रेशन दे दिया।
हाँ। हाँ।
मैं नर्वस हो गया, मैंने कहा यार मैं, मेरे को तो हिंदी आता है और मैं हिंदी, मैं अंग्रेजी में एड फिल्म नहीं बना रहा हूँ, मैं हिंदी में एड फिल्म बना रहा हूँ, उसका उसका प्रेजेंटेशन मैं हिंदी में ही दूंगा ना।
हाँ। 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 हम्म।
तो बट एगी एग्नेलो डायस उसने बोला कर रहे हैं तो इसको, शायद मैकडोनल्ड का कुछ था, ऐसा कुछ फिल्म था, तो बहुत अच्छा हुआ।
हाँ। हम्म। हम्म।
क्लाइंट भी बहुत उन्होंने समझा, खुशी खुशी सुना, कभी कभी प्रॉब्लम नहीं हुआ।
हम्म। ये एक्चुअली अगर आप लास्ट फाइव इयर्स देखो, ट्वेंटी एटीन में आपके लिए एक मोमेंट था,
हम्म। यस।
लास्ट फाइव इयर्स में आपने अपने आप के बारे में क्या डिस्कवर किया?
देखो क्या था कि फोर्टी सेवन फोर्टी एट का था तब badhaai ho आया, और मेरा एक्टिंग का एक आ, जो भी प्रोफाइल रहा, जो भी काम मुझे मिलता रहा, एक तरह से काम मिला और आ, बड़े रोल नहीं थे, इंटरेस्टिंग पार्ट थे, चाहे तलवार हो, ब्लैक फ्राइडे हो।
हम्म।
हाँ मैंने कोशिश की कि वो इम्पैक्टफुल हो, वो कहानी में कितना, कहानी को कहाँ पे इम्पोर्टेंस दे रहे हैं, वो मेरे कैरेक्टर वो इम्पोर्टेंट है मेरे लिए, उसकी कितनी लाइनें हैं वो वो इम्पोर्टेंट नहीं था कि वो कितने सीन हैं क्या है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो शायद एक कहीं पर एक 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 कुछ स्विच था जो ऑन था लगातार।
हम्म। हाँ।
और एडवर्टाइजिंग चल रहा था कि महीने में दो तीन एड्स हो रहे हैं, चार एड्स हो रहे हैं, जो एड फिल्म्स मैं डायरेक्ट करता हूँ। लेकिन आपको डिजिटल एडवर्टाइजिंग के बाद चीज़ें बदल रही थी, कॉस्ट कटिंग जैसे आप और उसके बीच में मैं एक पॉडकास्ट सुनता था सुनना शुरू किया, उसके अंदर एक बंदा बोलता था एडवर्टाइजिंग is dead.
हम्म। हाँ।
मैंने कहा ये कौन है आदमी, एडवर्टाइज मेरा काम है, मेरा रोजी रोटी है, और ये एडवर्टाइजिंग इज डेड. हर हफ्ते पॉडकास्ट सुन रहा हूँ, हर हफ्ते बोल रहा वो ये भाई साहब आप ही थे, आपका पॉडकास्ट में आपका पहला एडवर्टाइजिंग इज डेड.
हाँ,
तो एक्चुअली में डेड तो नहीं बोलेंगे, एडवर्टाइजिंग तो नहीं मर सकता कभी भी, वो तो रहेगा, क्योंकि आप जब तक आपका मार्केट है, आपके प्रोडक्ट्स हैं, तो आपको लोगों को किसी तरह से बताना तो है ही है कि आप कि क्या कर रहे हैं।
नहीं नहीं। करेक्ट।
लेकिन आ, मुझे लगता है कि दोनों चीज़ें हो रही थी कि एडवर्टाइजिंग हो रहा था और मेरे आसपास के सारे जो लोग हैं थिएटर के ज़माने के दोस्त, वो फिल्में बना रहे हैं, ओ टी टी पे कुछ कर रहे हैं, तो हर एक की लाइफ में एक ग्राफ चेंज हुआ था।
हम्म। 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 करेक्ट।
मेरी मेरी लाइफ एक आ, एक पेस में चल रही थी, जिससे मुझे कंप्लेन नहीं था। मुझे एक चीज़ अच्छी चीज़ है मेरे साथ कि मैंने कंप्लेन कभी नहीं किया लाइफ में।
हम्म।
अगेन वही सेठी सर हो गए या एन के शर्मा या वो लड़की जिसने मेरी ज़िंदगी बदल दी, एक और लड़की जिसने मेरी ज़िंदगी बदली, कि जो जो आ, मुझे मुझे आ, सही रास्ते पे पुश करते रहे।
हम्म। हम्म।
वो जो नहीं होते ऑटोमेटिक रोबोट जैसे होते हैं, तो पुश कर दिया, या वो जो घर में सफाई करने वाला चीज़ नहीं होता है, और तो वो एक दीवार से टकराता है और इधर टर्न करता है।
हाँ। हाँ, करेक्ट।
तो ये <laughs> तो ऐसे बहुत सारे लोग मुझे मेरी ज़िंदगी में आते रहे और वो मैं ऐसा महसूस कर रहा हूँ कि हाँ शायद मेरा एडवर्टाइजिंग करियर शायद दस साल और
करेक्ट। हम्म।
चलेगा, उसके अंदर क्या पेस होगा, कैसे होगा। अभी चार फिल्में तो नहीं होती हैं ऑनेस्टली, महीने की दो फिल्में होती हैं, एक फिल्म होती है, या कई बार दो महीने में एक फिल्म होती है, है ना, क्योंकि चीज़ें बहुत और आप अब मैं मैं पचास साल का आदमी और बीस साल के लड़के लड़कियों से मैं कम्पीट कर रहा हूँ जो नए आइडियाज़ के साथ आए हैं, जिनको मेरे जैसा बहुत बड़ा सेट नहीं चाहिए होता है, वो फटाक से छोटा कैमरा लेके कहीं बन गया ऐड, किलो ऐड कर दे, ये हो गया।
हम्म। हम्म। करेक्ट। हम्म। हम्म।
तो क्लाइंट को लगता है अरे यार ये तो इतना सस्ते में हो गया।
हम्म।
तो मेरा मैं मेरे लिए बड़ी मुश्किल रहा है वो, और 2017 में तो बहुत ज़्यादा थी। उसके बीच में आ, ये नहीं बोलेंगे कि सेटिस्फाइड था, एक कहीं पर एक हल्का सा खलबली थी कि अब पाँच साल बाद क्या होगा, क्या करूँगा मैं, क्या होने वाला है, कि मुझे किस तरह मैं किताब लिखूं क्या, एक मेरे मेरे एक, एक कहानी का वो था, या मैं कुछ स्क्रीन प्ले पे काम करना चाहता, कुछ एक चीज़ किसको बदल के थोड़ा सा पटरी बदलता हूँ, थोड़ा सा कुछ चीज़ें चेंज होंगी खुद के लिए, कि मैं खुद को कैसे मोटिवेटेड रखूँ।
हम्म। करेक्ट। हम्म। हाँ।
और उसके बीच में ये एक स्क्रिप्ट आया, अमित शर्मा ने मुझे वो रोल दिया और
हम्म।
जिसको बोलते हैं ना बिफोर क्राइस्ट आफ्टर क्राइस्ट, तो मैं कह सकता हूँ कि बिफोर badhaai ho एंड आफ्टर badhaai ho, उसने उस एक साल के अंदर जब मतलब फिल्म रिलीज हुआ 2018 ना,
हम्म टू थाउज़ेंड एटीन हाँ।
18 अक्टूबर और नवंबर दिसंबर तक आते आते मतलब टक करके चीज़ें बनते। और मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं मुझे प्रोडक्शन हाउस से फ़ोन आएगा कि गजराज आपके लिए एक रोल लिखा जा रहा है। ये जो है ना मैंने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया। फैंटेसाइज ज़रूर किया होगा जब मैं दूसरे एक्टर्स के इंटरव्यूज़ देखता था, एक्टर्स और एक्ट्रेसेस के, कि मतलब आ, मेरे को बोला गया मैंने आपके लिए आ, आ, रोल लिखा है और मेरे साथ ऐसा नहीं होगा क्या, चलो अगली बार, ऐसा सोचता था।
हाँ। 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 हम्म। हम्म।
लेकिन वो जब हुआ और अब आ, ऐसा नहीं कि कुछ खतरनाक मतलब बदल गया हो सब कुछ, आ, आ, लेकिन जो था उससे बहुत अमेजिंग हो गया है वो।
हम्म।
जो ये शायद ये हर एक्टर की ज़िंदगी में, हर एक्ट्रेस की ज़िंदगी में ऐसा एक खुशी आना चाहिए, एक badhaai ho आनी चाहिए, जिसको वो थोड़ा सा, जैसे आपके चेहरे पे कैसा एक कामनेस है, आपका जो ग्लिच वाला एडवर्टाइजिंग एजेंसी का जो आपका एक प्रोफाइल बहुत बड़ा होके और उसके बाद आपका कोलैबोरेशन हुआ दूसरा कंपनी के साथ, तो आप शायद उस उस दिन से पहले और अब उस दिन के बाद में बहुत फ़र्क आया होगा।
हाँ। बहुत फ़र्क है। हम्म।
तो वो जो एक हड़बड़ी थी वो शायद थोड़ी सी रुकी, और कहीं पर एक माइंड में जो चल रहा था कि अब इट्स ओवर, अब हो गया, अब धीरे धीरे हो जाएगा, तो वो एक दोबारा से एक नई एनर्जी मिल गई, नई चीज़ें आ गई कि मैं अलग अलग प्रोजेक्ट्स किए मैंने, शुभ मंगल ज़्यादा सावधान, और ये अभी जो satyaprem ki katha हो रही है, अमित की एक और फिल्म है मैदान, और नरेशन होना, कहानियाँ सुनना, कहानियाँ स्क्रिप्ट, और ऐसा होना कि जो ये मतलब जो दो प्रोमिनेंट पार्ट हैं, तीन प्रोमिनेंट पार्ट हैं, चार, उसमें से एक पार्ट का होना, तो वो आ, उसने लाइफ बदल दी है मेरी।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि एक्टर के तौर पे मुझे लगता है कि खाली पैसा इंपॉर्टेंट नहीं होता है, पैसा तो इंपॉर्टेंट है डेफिनेटली, क्योंकि आप आपकी ज़रूरतें, आपका परिवार, ई एम आईज, बहुत सारे खर्चे होते हैं ना।
हम्म।
आप कितना भी तसल्ली रख लो तो आप मुझे मैं, मैंने मतलब मुझे ऐसा लगता है कि मैंने ज़िंदगी में अच्छा खासा तीस एक साल मेहनत किया है, पच्चीस तीस साल बढ़िया से बिना उसे, तो मुझे थोड़ा सुख होना अच्छा लगता है। अच्छा वाला फ़ोन, अच्छा ट्रैवल, अच्छे होटल में रहना मुझे बहुत पसंद है। मुझे उसमें कोई शर्मिंदगी नहीं है। मुझे ऐसा नहीं लगता कि ये फाइव स्टार में क्यों रुकना चाहता है, बिजनेस क्लास में क्यों ट्रैवल करना चाहता है। मैं करना चाहता हूँ, मैं वो इसकी वजह से बहुत अच्छे से पॉसिबल हो पा रहा है। मैं अपने फैमिली को खुश रखना चाहता हूँ। मैं जब फैमिली के साथ जाऊँ, बच्चों के साथ, वाइफ के साथ, तो उनको बेस्ट चीज़ें दे पाऊँ। कभी बीमार बीमार हो जाए तो मुझे सोचना नहीं पड़े कि मुझे इस हॉस्पिटल जाना है या इस हॉस्पिटल जाना है, मैं इधर जाऊँगा। तो वो, वो, अ, badhaai ho के बाद से मुझे वो थोड़ा सा सिक्योरिटी और अच्छे से आ गया है।
ये लास्ट जो आपने पॉइंट बोला था ना, ये ये बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट है, because ये एक्चुअली बहुत लोग बोलते नहीं है।
हम्म।
ये ऑलमोस्ट एक पॉइंट रहता है कि या तो एक दो टेंजेंट रहते हैं, एक टेंजेंट रहता है कि नहीं नहीं थोड़ा बोलना नहीं चाहिए, या दूसरा होता है कि नहीं दिखाने वाला।
हम्म। हाँ।
आपने जो बोला वो एक्चुअली सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है, because छोटी जो प्लेजर्स होती है, जो छोटी जो फैमिली के लिए हो, फ्रेंड्स के लिए हो, जैसे मेरी दोस्त की शादी हो रही थी तो, और मे-, मेरा जब मैं बॉम्बे पहले आया था तो मैं उसके लिविंग रूम में सोता था, क्योंकि रेंट का तो था ही नहीं, मिलता था दस हज़ार रुपये, और वो ट्रेन पे जाते थे, वहाँ सो जाता था।
हम्म।
तब उसकी शादी थी और ज़्यादा लोग अवेलेबल नहीं थे कहीं लेके जाने के लिए, तो मैं और एक और दोस्त जो, जो दूस-, हम दोनों रहते थे वो लिविंग रूम में, उसको गोवा लेके गए। और ये नहीं सोचा था कि कौन क्या पे करेगा, कि हम दोनों ने अर्न किया राइट, कि उस टाइम पे वो क्या था, उस टाइम पे मत सोचो कि ये खर्चा हो रहा है, दिखा रहे हैं क्या रहे हैं। और आपने जब ये बोला मुझे याद आया कि हर एक जो डिसीजन होता है ना कि आप जो ले रहे हो कि ये एक्स्ट्रा एक चीज़ करना बुरी बात नहीं, इसलिए तो काम कर रहे हैं।
एग्जैक्टली। तो वो, वो badhaai ho ने क्या होता है, कई दो एक, एक चीज़ ये हो सकती थी, badhaai ho के बाद से मुझे अच्छा अप्रिसिएशन मिल रहा है, ऑडियंस लाइक कर रही है, पब्लिक स्पेसेस में अभी तक, अभी तक लोग, अ, मिलते हैं, नाम से बुलाते हैं, और वैसा नहीं होता कि ऐसा नहीं होता है, बहुत नज़दीक से आगे गजराज आपका काम बहुत अच्छा लगता है, ये वाला पिक्चर अच्छा लगा, ये वाला देखा, मजा में तो बहुत अच्छा, ये फोटो खींचे क्या, मुझे बहुत अच्छा लगता है।
हम्म।
वो मेरे लिए ट्रॉफी है, वो, वो मेरे लिए जो मुझे, अ, फिल्म में काम करने की जो फीस मिलती है वो उसके इक्विवेलेंट है वो।
हम्म।
क्योंकि कोई भी एक्टर, कोई भी परफॉर्मर जो है, अ, आर्टिस्ट, पेंटर, म्यूजिशियन, उसको बहुत सारा पैसा दे दो, बोले ये तू बहुत अच्छा कॉम्पोजिशन किया, ये तेरा पैसा, तूने बहुत अच्छा गाया, ये तेरा पैसा, तूने बहुत अच्छा डायरेक्ट किया, ये तेरा पैसा, अभी तू अपना फेस छुपा के चुप जा, उसको मज़ा नहीं आएगा। मज़ा तब है कि जब आर्टिस्ट के लिए, ख़ास तौर पे कलाकार के लिए, कि जिसके लिए उसने किया वो काम, वो जो ऑडियंस है, वो जो आ, और मेरे केस में तो आठ साल के से लेके अस्सी साल तक के लोग, वो सब इक्वली मुझे वो करते हैं।
हाँ।
तो अगर मुझे खाली पैसा मिलता, मुझे पैसा भी चाहिए, हाँ, ऐसा कोई ये मत समझना कि यार ये गजराज तो बड़ा हम्बल आदमी है, बोल रहा पैसा नहीं चाहिए, उसको तारीफ चाहिए, तो इसको हम तारीफ के लिए लोग हायर करके रख लेंगे, हर दिन सेट पे चार लोग इसका तारीफ करेंगे तो इसका हो जाएगा। ऐसा नहीं है, पैसा चाहिए। मैंने बीस साल पच्चीस साल बहुत कम पैसों में या ना के बराबर पैसों में या मुफ्त में दोस्तों के लिए काम किया, मैं अब नहीं कर सकता हूँ। मुझे थोड़ा, मैं ऐसा जैसे एक कास्टिंग डायरेक्टर ने भी पीछे बोला मुझे कि सर आप ना थोड़ा सा बहुत डिफ़िकल्ट हो, ऐसा बोलते हैं लोग, वो खुद ही बोल रहा होगा, तो उसने दूसरे के कंधे बंद हो गया, आप थोड़ा प्राइस कम कर दो ना इस प्रोजेक्ट में, मतलब ये तो बीस दिन का काम है।
हम्म।
तो मैंने कहा मैं बीस दिन का तो चार्ज नहीं कर रहा हूँ, ये बीस दिन तो मैं मुफ्त में कर रहा हूँ।
हम्म।
I didn't get it sir. तो मैंने बोला ये मेरा तीस साल का होमवर्क का फीस है। मैंने कहीं कोट किसी का सुना था, वही मैंने अपने पास भी ले लिया कि मैं ये वो उन तमाम दिनों का है जब मैं दिन में बीस चाय पंद्रह चाय भूखे पेट रात रात दिन भर गालियां सुन के मुफलिसी में गुजारे, पैदल चल के टाउन से अंधेरी आता था, ये उन दिनों का चार्ज है।
हाँ।
अभी का तो मैं ये तो
फ्री।
फ्री है ये तो तो ऐसा। लेकिन वही है कि दस दस प्रोड्यूसर से मैं मिलता हूँ तो उसमें से ऐसा नहीं है कि दस के दस बोलते हैं कि Gajraj wonderful, you are very talented, ये चेक काट के दे रहा हूँ, अपना आरटीजीएस डिटेल दो, मैं देता हूँ। पांच लोग अग्री करते हैं, पांच लोग नहीं अग्री करते, बट इट्स ऑल राइट, मुझे पांच लोग तो मिल गए ना, वो मुझे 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 मेरे काम को अप्रिशिएट भी कर रहे हैं और साथ में उनको वो मेहनताना, और कई बार मुझे समझ में भी आता है कि नहीं ऐसा नहीं कि ब्लैक एंड वाइट है, मैं उसको भी देखता हूँ कि अच्छा नहीं यार ये आदमी तो अपने जेब से पैसे लगा रहा है, अच्छा मेकर हो सकता है ये, शायद इसका ये ये असिस्टेंट था, इसको ये कर लेगा शायद ये, तो मैं उसको कम पैसे में या फ्यूचर वाले में कर लेता हूँ कि मुझे अब जब पैसा आ जाएगा तब उसका मुझे दे देना।
करेक्ट।
मेन प्रॉब्लम ये होता है कि हिंदुस्तानी कॉन्टेक्स्ट में ना आर्टिस्ट अच्छा काम करे बहुत बढ़िया है भाई, वेरी हम्बल, टाइम से आता है, कभी नखरे नहीं करता है, वेरी गुड। लेकिन जैसे वो फीस की डिमांड करेगा ना, यार बड़ा एटीट्यूड है इसका यार, मतलब यू एन आर्टिस्ट, पैसा कहाँ, पैसा तो सेकेंडरी है, पैसा क्या है, वो नहीं होना चाहिए। आप, आप, आपको ऐसा, ऐसा आ, संकोच नहीं होना चाहिए, चाहे वो, चाहे वो पेंटर जो कि सक्सेसफुल नहीं हुआ है, या म्यूजिशियन जो सक्सेसफुल नहीं हुआ है, सिंगर जो सक्सेसफुल नहीं है, डायरेक्टर जो बहुत सक्सेसफुल नहीं है, तीर नहीं मारा है, उसका मेहनत है, वो जो बोल रहा है उसको दो तो सही। मतलब मुझे वो प्रोडक्शन हाउस बड़े अच्छे लगते हैं जो कम पैसे देते हैं, टाइम से देते हैं, रिस्पेक्ट के साथ देते हैं।
ये एक बहुत टाइम पहले ना ये एक डिस्कशन मेरा हो रहा था, um, किसी ने बोला कि आज के रेट में अगर आप कमोडिटी दे रहे हो कि देखो इतने लाइट सप्लाई के ना कैमरा, कैमरा का ये रेट है, उसमें तो नेगोशिएशन थोड़ा रहता है।
हाँ,
जो चीज़ टेंजिबल नहीं, जिसको आप पकड़ नहीं सकते ना, उस पर हमेशा रहता है कि अरे ज़्यादा हो गया, कम हो गया, क्योंकि वो वैल्यू करना वो थोड़ा इंसान के ऊपर रहता है, ना कि एक्चुअल,
एग्जैक्टली। हम्म हम्म हम्म
और वहाँ अटक जाते हैं। जैसे कि जब और ग्लिच में मैं, मैं प्रोडक्शन देखता था तो हमेशा नेगोशिएशन कभी भी कैमरा के रेट पे नहीं होता था, डायरेक्टर के रेट पे, एक्टर के रेट पे, क्रिएटिव डायरेक्शन पे डाल दोगे रेट मतलब ख़त्म।
हम्म हम्म हाँ, हम्म
क्रिएटिव फी क्या होता है? um, तो ये ना क्योंकि वो पकड़ नहीं सकते, उसको टेंजिबल नहीं है, तो हर कोई अपना वैल्यू लगा रहा है।
वैल्यू लगाता तो वो अब अगेन है कि ये ये भी बड़ा ट्रिकी है। अब उसको कैसे अब आ, तो एक्टर होने के साथ साथ, डायरेक्टर होने के साथ साथ आपको फाइनेंस का भी समझ होना चाहिए कि वो जो क्या बोला आपने, टेंजेबल, टेंजेबल, तो टेंजेबल का एग्जैक्ट मीनिंग क्या हुआ?
टेंजिबल, हाँ टेंजिबल, हाँ। जैसे कमोडिटी, जैसे कोई चीज़ अगर इसका मैं वैल्यू निकाल सकता हूँ कि इसको मैं पकड़ सकता हूँ,
आ, अच्छा, जो जो जिसका जो थॉट है।
हाँ, अगर कोई चीज़ है जिसको मैं पकड़ नहीं सकता तो उसका मैं वैल्यू कैसे करूँ?
आ, हाँ, हम्म
जैसे कि मैंने एक बार किसी ब्रांड से बात किया था, उन्होंने बोला कि मैं स्ट्रैटेजी के लिए इतना चार्ज करेंगे।
हम्म
बोला स्ट्रैटेजी को मैं वैल्यू कैसे करूँ?
हम्म
मतलब तुमने मेरे लिए चार पोस्ट बनाए, उसका मैं कर सकता हूँ क्योंकि वो चार पोस्ट चार दिख रहे हैं मुझे, स्ट्रैटेजी तो बातें हैं, उसका मैं कैसे वैल्यू करूँ?
हम्म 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 हम्म
बट जो मैंने सोचा था कि ओके ये सारे पॉइंट कवर करेंगे, और मैंने भी सोचा था कि मेरा भी एक मेंटल ब्लॉक है ना कि मैं हिंदी बोल सकता हूँ, पर बहुत बार रहता है कि मतलब वो ऑटोमेटिक फ्लो टू इंग्लिश हो जाता है।
हम्म हम्म
और मैंने डिसाइड किया था नहीं आज मैं ट्राई करूँगा, क्योंकि नेचुरली नॉर्मली बोल सकता हूँ ऑफ कैमरा, ये ऑन कैमरा ना वो एक
नहीं मैं दो हाँ हाँ, यस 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 यस, वो वो मेरा अंग्रेजी वाला है वो, वो क्योंकि मुझे बचपन से नेटिव मेंटेलिटी ना, टीचर्स ने डांट के बोला हुआ है गजराज सिट डाउन,
हम्म,
आता नहीं है। तो वो जो कॉम्प्लेक्स है वो जाएगा नहीं। मैं बंगला बहुत अच्छी बोल लेता हूँ बिना डरे।
हम्म। और मैं साउथ इंडियन तो हिंदी बोलूँगा तो मेरे दोस्तों से सब सब पंजाबी थे इंजीनियरिंग में सब मजाक उड़ाते थे।
हाँ। हाँ। मैं दूसरी भाषा कोई भी बोल सकता हूँ मैं लर्न करके। आप बोलो मुझे कुछ तेलुगु का एक वर्ड बताओ।
ఏ ఏం అడగండి ఏ ఏ ఏం
ए माड़कन्ने और, और, और क्या हाल है?
బాగున్నారా?
अरे भवनारा तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अंग्रेजी का एक सेंटेंस दे दो लंबा, अगर मेरे मेरे लिए फेमिलियर नहीं है तो मेरा फंबल आएगा ही आएगा उसके अंदर, मैं रोक ही नहीं सकता हूँ उसको, क्योंकि वो इनबिल्ट है। कैमरा के सामने गड़बड़ हो जाएगा।
हम्म।
एक कुछ कनाडा में एक कुछ फिल्म विल्म का आ रहा था, काम आ रहा था, उसके अंदर मुझे बोला कि अंग्रेजी में डायलॉग है बोलना। मैंने कहा नहीं बोल पाऊंगा। बोले कि नहीं Gajraj, you have to play yourself, कुछ नहीं करना है। उन्होंने कहा नहीं कर पाऊंगा, ऑडिशन देना है। मैंने कहा ऑडिशन देने में भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मैं ऑडिशन ही खराब कर दूंगा, मैं मुझसे नहीं होगा, वो इनबिल्ट है ना। लेकिन मुझे अब जैसे तेलुगु में मैं लाइन बोल सकता हूँ लंबा, कल को हाँ कि राजामौली सर ने अगर उनकी टीम से आया तो मैं कर देगा, है ना।
ऑटोमेटिकली बोला आपने। हम्म। हम्म।
फहाद फाजिल की टीम से आया तो मैं कर देगा, मलयालम में डायलॉग लंबा बोल के दे देगा।
हाँ हाँ हाँ।
लेकिन अंग्रेजी का प्रॉब्लम है तो उसका अब हो गया, मतलब इतना नहीं है, नॉट कि मुझे कोई दूसरे की तरफ से कोई ख़राब फीलिंग आता है या या कोई मुझे जज करता है, नहीं करता है। मतलब मेरा छोटा बेटा तक जज नहीं करता मेरे को। No pops, it's T H E N not T H A N. तो वो सारे मिस्टेक्स होते हैं तो, लेकिन आदमी खुद के कॉम्प्लेक्सेस से बच नहीं सकता।
वो बहुत मुश्किल है,
और वो बचपन के जो ब्रोकन सोल्स होते हैं ना, वो जो आपको जो मिला होता है बचपन में, वो बड़ा डरावना होता है, उससे निकल पाना बड़ा मुश्किल है।
बहुत मुश्किल है।
और मैं आपके वीडियोस देखता हूँ, इनफैक्ट आप फे का वीडियो, फे डिसूजा मुझे मेरे पसंदीदा वीडियोस है। वो आपका जो वो जो एपिसोड था बहुत पसंद आया था मुझे, बहुत ही।
फिर तो मतलब कुछ लोग रहते हैं ना जो डीप रेस्पेक्ट रहता है for the people they are.
Yes हाँ, वो जो उन्होंने एक बात बोला शिवानंद वाला, कमिश्नर शिवानंद वाला की, नहीं नहीं नहीं, तो reach for your duty and forget everything, do your duty.
फे मेरे लिए is one of those. Forgetting what like a constable. हाँ, do your duty. हाँ, या
मुझे बहुत अच्छा फील हुआ है ना कि ये स्क्रिप्ट अच्छा नहीं है, ये वो है, ये क्या होगा, फिल्म कैसा बनेगा, it's all right, you are not responsible for that. आपको अपना काम करना है, बी there. कैसा शूट हो रहा है, नहीं हो रहा है, गड़बड़ हो रहा है, प्रमोशन कैसा होगा, ये फिल्म कैसा चलेगा, नहीं, डोंट वरी.
हम्म
वो सोच के करेंगे तो काम ही नहीं कर पाएंगे। आपका रोल कितना, जैसे मैं एक, एक प्रोजेक्ट में मुझे बहुत नर्वस हो गया था कि उसमें मुझे मालूम चला मेरा सीन काट दिया है।
हम्म
मैंने कहा यार सीन काट दिया, अब कैसे होगा।
हम्म
मैं इसका प्रमोशन में नहीं जाऊँगा।
हम्म।
देन फिर मैंने समझा कि नहीं इट्स ऑल राइट, कुछ कुछ मजबूरी रही होगी, कुछ हुआ होगा, मालूम चला कि नहीं वो थोड़ा ट्रिम किया था, मुझे गलत सोर्स से गलत इन्फॉर्मेशन आया था।
हम्म।
<laughs> तो वो है कि तो be there for your duty.
ये बहुत ही परफेक्ट पॉइंट है जिस पे जिस पे हाँ take a pause.
हाँ, पॉज, पॉज, क्या क्या Take अ पॉज, लंबा पॉज लो, इसे छोड़ दो, लंबे लंबे पॉज लो। राशनिंग सबसे बेस्ट है जो मैं करता हूँ, राशनिंग करता हूँ कि हफ्ते में इतने दिन, दिन में इतना घंटा।
हम्म।
मिस्टेक होता है उसमें कि मेरे फिल्म आने वाला है, प्रोजेक्ट आ रहा है, कुछ शूट हो रहा है, तो उसमें आप कैरिड अवे होते हो।
हाँ। हम्म।
और ये, ये इल्यूजन है ये, और उससे जब बाहर निकलेंगे ना तकलीफ होगी।
Correct.
तो जब आप कंट्रोल्ड इल्यूजन है तब तक ठीक है, आपको पता है कि अब ये इल्यूजन है, वो इल्यूजन रियलिटी बन गया ना तो फंस जाओगे यार, बच के रहो बिल्कुल, पॉज ले लो लंबे लंबे।
Thank you so much for coming on the show और।
Thank you, thank you.